Good morning all of you. I am RDGARG. Welcome to my YouTube channel. हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि किस तरह से नेस्टेड if else को इंप्लीमेंट किया जाता है। आज हम डिस्कस करेंगे कि यदि हमें if else if, else if को यहाँ पे python में हम बोलेंगे elif और एल्स मींस Ladder को यदि हमें इंप्लीमेंट करना है तो वो हम किस तरह से करते हैं। सबसे पहले हम if elif else Ladder जो है इसके सिंटेक्स को जान लेते हैं कि इसका सिंटेक्स क्या है। देखिए इसका सिंटेक्स क्या है, हम यहां पर इफ लिखते हैं और इफ में हमने कोई कंडीशन स्पेसिफाई की। अब यदि ये कंडीशन ट्रू हो जाती है, मींस ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, then we have some statement और स्टेटमेंट्स टू एग्जीक्यूट और वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएंगी। लेकिन यदि ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो मेरे पास एक कंडीशन और है चेक करने के लिए जिसे मैं चेक करना चाहता हूं, तो वो कंडीशन आप elif की हेल्प से पुट कर सकते हैं। elif का मतलब यहां पर क्या है? elif का मतलब है एल्स if, कि यदि ये कंडीशन ट्रू हो गई देन इट्स ओके, यदि ये फॉल्स हो जाती है तो मेरे पास एक कंडीशन और है जिसे मैं चेक करना चाहता हूं, तो वो कंडीशन आप elif की हेल्प से लिख सकते हैं। तो यहां पे भी हम कंडीशन स्पेसिफाई करेंगे। Suppose this is the condition 2। Now if this condition gets satisfied, ये कंडीशन अगर ट्रू हो जाएगी, then we have some other statements to statement और स्टेटमेंट्स टू एग्जीक्यूट। अब मैं कहता हूं कि नहीं, कंडीशन 2 भी फॉल्स हो रही है तो मेरे पास एक कंडीशन और है चेक करने के लिए, तो उसे भी आप elif की हेल्प से लिख सकते हैं। लाइक दिस, अगर हमारे पास नंबर ऑफ कंडीशंस हैं जिन्हें मैं वन बाय वन चेक करना चाहता हूं और चाहता हूं कि उनमें से कोई एक भी कंडीशन अगर मैच कर जाए तो मेरे पास कुछ स्टेटमेंट्स हैं जिन्हें मैं रन करना चाहता हूं, तो वहां पे हम Ladder का यूज करते हैं। तो यहां पे हमने elif लिखा, कंडीशन 3 और फिर से स्टेटमेंट। इस तरह से आप कितने भी elif लगा सकते हैं, कितनी भी कंडीशन स्पेसिफाई कर सकते हैं। अब यदि आपकी इनमें से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, यदि हमने सपोज हमने 10 कंडीशंस लिखी, 10 की 10 कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही हैं, तो मेरे पास एक डिफॉल्ट स्टेटमेंट है। डिफॉल्ट मींस कि मैं चाहता हूं कि अगर कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई ना हो तो हम एक कोई भी स्टेटमेंट, डिफॉल्ट स्टेटमेंट रन करना चाहते हैं। मींस एक ऐसी स्टेटमेंट जो हमेशा रन होगी ही होगी अगर कोई कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है तो। तो हमने यहाँ पे, हम यहाँ पे क्या करेंगे, एल्स लगाएंगे और एल्स में हम यहां पर उस स्टेटमेंट को पुट कर देंगे। ये जो एल्स है ये ऑप्शनल है, मींस कंपलसरी नहीं है कि आप इस एल्स को लिखें। अगर आप कोई डिफॉल्ट स्टेटमेंट देना चाहते हैं तो एल्स लिखें, अगर आप नहीं लिखना चाहते तो एल्स की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन आप इफ के साथ कितने भी elif पुट कर सकते हैं। अब यहां पे एक बात और ध्यान रखना कि इनमें से एट ए टाइम कोई एक ही कंडीशन सेटिस्फाई होती है। यदि हमारा कंडीशन वन सेटिस्फाई हो गई, अगर ये ट्रू हो गया तो ये स्टेटमेंट वन को रन करेगा और आपका पूरे ब्लॉक से बाहर आ जाएगा। यदि ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है तभी वो किस पे जाएगा, कंडीशन टू पे जाएगा। अब यदि ये सेटिस्फाई हो जाती है तो ये स्टेटमेंट रन करेगी और आपका ब्लॉक से बाहर आ जाएगा। यदि ये सेटिस्फाई नहीं होती है, देखिए ट्रू होने पे यहां जाएगा और फॉल्स होने पे नेक्स्ट कंडीशन पे चला जाएगा। इस तरह से वो वन बाय वन सभी कंडीशंस को चेक करेगा, जहां पे भी उसे ट्रू कंडीशन मिलेगी उसका पर्टिकुलर ब्लॉक रन होगा और उसके बाद वो उस ब्लॉक से बाहर आ जाएगा, फिर वो आगे की कंडीशंस को चेक नहीं करता है। यदि कोई भी कंडीशन यहां पे ट्रू नहीं होती है तो उस केस में वो कहां जाएगा, एल्स में जाएगा, और वो भी तब जब आपने एल्स लिख रखा है। तो जब तब वो एल्स में जाएगा और एल्स में जो भी स्टेटमेंट आपने लिखी है वो स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, रन हो जाएगी। फाइन। तो अभी हम इसका एक एग्जांपल लेते हैं। हमने नेस्टेड if else में एक प्रोग्राम किया था to find the largest number among three numbers. यदि हम उसी प्रोग्राम को Ladder की हेल्प से एग्जीक्यूट करना चाहें तो कैसे करते हैं देखिए। तो उसके लिए हमने वही हम x, y और z को हम क्या करेंगे यहां पर इनपुट कर लेंगे। X, y और z तीनों का इनपुट यूजर से हम ले लेंगे। इनपुट लेने के बाद हम अपनी कंडीशंस को लिखना स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम इफ लगाते हैं और इफ में मैं x को चेक करता हूं कि क्या x जो है वो y से बड़ा है या नहीं है और z से भी बड़ा है या नहीं है। इन दोनों कंडीशंस को मैं एक ही स्टेटमेंट में स्पेसिफाई करना चाहता हूं, तो यहां पर हम लॉजिकल और एंड ऑपरेटर्स का यू, एंड ऑपरेटर का यूज करेंगे। देखिए एंड ऑपरेटर क्या करता है, आपने लिखा x is greater than y and x is greater than z। ये जो एंड है ये आपका लॉजिकल ऑपरेटर है।
एंड ऑपरेटर क्या करेगा, अब ये भी एक कंडीशन है और ये भी एक कंडीशन है, यदि दोनों कंडीशंस ट्रू होंगी तभी ओवरऑल रिजल्ट क्या माना जाएगा, यदि ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू है तभी ओवरऑल रिजल्ट ट्रू माना जाएगा, अदरवाइज ये उसे फॉल्स कर देगा। मींस x अगर y से भी बड़ा है और z से भी बड़ा है, दोनों कंडीशन ट्रू हैं, तभी वो क्या मानेगा, ट्रू मानेगा, अदरवाइज वो इसे क्या मान लेगा, फॉल्स मान लेगा। एंड ऑपरेटर तभी ट्रू प्रोड्यूस करता है जब जितनी भी स्पेसिफाइड कंडीशंस हैं वो सारी ट्रू हो जाती हैं, तभी वो ट्रू प्रोड्यूस करेगा, अदरवाइज वो फॉल्स प्रोड्यूस करता है अगर एक भी कंडीशन उसमें से होल्ड नहीं करती। तो अगर ये x is greater than y and x is greater than z दोनों कंडीशन ट्रू हैं तो हम यहां पे कंक्लूड कर सकते हैं that x is the largest. Fine. अब हम लिखते हैं elif। फाइन। अब देखिए elif में हम यहां पर क्या करेंगे, elif में हम चेक करते हैं कि क्या जो y है that is greater than x and y is greater than z। अब अगर ये दोनों कंडीशंस ट्रू हैं तो हम यहां पर कह सकते हैं कि y is the largest. Fine. अब देखिए यहां पे हमने x को भी चेक कर लिया, y को भी चेक कर लिया। अब यहां पे दो चीजें हैं, या तो आप सीधा else पुट कर दें और else में लिख दें कि z is the largest, लेकिन अगर आप चाहते हैं नहीं मुझे z को भी चेक करना है तो आप यहां पे elif लिखेंगे, elif z is greater than x and z is greater than y, then print z is the largest. Fine. तो देखिए हमने सारी कंडीशंस लिख दी, यहां पे हमने चेक कर लिया x को, यहां पर हमने चेक कर लिया y को और यहां पे हमने चेक कर लिया z। ये प्रोग्राम नेस्टेड if else के कंपैरेटिवली आसान रहता है। कैसे रहता है? अभी तो हमारे पास तीन ही वेरिएबल्स थे। अगर मैं कहता हूं कि find the largest number among five numbers, among ten numbers, तो वहां पे नेस्टेड if else को इंप्लीमेंट करना काफी कॉम्प्लेक्स हो जाता है, क्योंकि using nested if else, if nested if else nest करना, ज्यादा if else nest करने में कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। तो वहां पे ये Ladder अप्रोच बहुत ही अच्छी अप्रोच रहती है। यूजिंग these logical operators आप क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे हमने लार्जेस्ट नंबर फाइंड आउट करना है या कोई और आपके पास कंडीशंस हैं, जैसे हम यहाँ पे एक प्रोग्राम और रन करते हैं कि किसी स्टूडेंट की हमें ग्रेड फाइंड आउट करनी है। ग्रेड कैसे फाइंड आउट करनी है कि हम, हम उस, हम उसके परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे और यदि उसके परसेंटेज के हम क्राइटेरियाज बना दें कि अगर 90 अबव है तो क्या होगा, 80 से 90 के बीच में है तो क्या होगा, 70 से 80 के बीच में है तो क्या होगा, 60 टू 70 के बीच में है तो क्या होगा। तो हमारे पास नंबर ऑफ क्राइटेरियाज हैं। ऐसे प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए हम Ladder का यूज करते हैं। तो इस तरह से हमने चारों टाइप की कंडीशनल स्टेटमेंट्स को वन बाय वन पढ़ा, जिसमें हमने simple if, if else, nested if else and ladder को पढ़ा। उम्मीद करता हूं आपको ये चारों समझ में आ गए होंगे कि इनको किस तरह से इंप्लीमेंट किया जाता है। इनके कुछ एग्जाम्पल्स हम और डिस्कस करेंगे, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। सो थैंक यू, आज के लिए इतना ही।